गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स तो अभी हम लोग बात करेंगे झारखंड सहायक आचार्य भर्ती परीक्षा मैथ और साइंस के लिए। मैथ्स की क्लास को आज हम लोग डील करेंगे यहाँ पे, जिसमें से पोर्शन हमारा होगा Co-ordinate Geometry यानी एनालिटिक ज्योमेट्री से संबंधित हम लोग इसका टॉपिक्स को देखेंगे। देखिए, सहायक आचार्य जो भर्ती परीक्षा है, इसमें जो आपका मैथ्स का टॉपिक है और जो Co-ordinate Geometry में आपको पढ़ना है, ये आपको यहाँ पे अभी आज की क्लास हम लोग इंट्रोडक्शन की बात करेंगे, दो चार दस क्लास हो सकता है, दो चार पाँच क्लास हो सकता है कि इसका इंपॉर्टेंट आपको यहाँ पे Co-ordinate Geometry से संबंधित आपको बताएंगे, स्ट्रेट लाइन क्या होता है या फिर स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म जो हो गया यहाँ पे, इससे रिलेटेड हम आपको बताएं। हो सकता है ये देखिए, हालांकि ये आपका सिलेबस में नहीं है, आपके सिलेबस में है पैराबोला है, इलिप्स, हाइपरबोला, डायमीटर एक्सक्लूडेड है, लेकिन यहाँ पे अभी हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, आज के जो हम लोग इंट्रोडक्शन देखेंगे, साथ में इससे रिलेटेड कुछ कंसेप्ट देखेंगे जो कि इसका यूज यहाँ पे होगा। तो देखिए, अगर आप चैनल में पहली बार हैं तो इस चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लिए ताकि लेटेस्ट वीडियो का अपडेट आपको यहाँ पे मिलते रहे। और अंत में अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करिए जाकर, क्योंकि लाइक करने में आपको कोई पैसा नहीं लगता जाकर के, इससे मोटिवेशन मिलता है और वीडियो अच्छी तरह से हम बना सकेंगे। साथ में आप कमेंट करिएगा कि किसी सेक्शन में अगर आपको दिक्कत होगा तो और भी वहाँ सुधार करने, करने की कोशिश करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि ज्योमेट्री यहाँ पे, तो देखिए यहाँ पे जो अभी शब्द है कोऑर्डिनेट और ज्योमेट्री। कोऑर्डिनेट मीन्स क्या होता है कि तालमेल करना होता है, यानी हम लोग बात करते हैं कि उसका कोऑर्डिनेशन ठीक है, यानी उसका तालमेल ठीक है जा करके। और ज्योमेट्री जो है सो यहाँ पे क्या है कि ज्योमेट्री की बात करें अगर, तो ज्योमेट्री जो हमारा है ये ड्राइव्ड हुआ है एंशिएंट ग्रीक वर्ड यहाँ पे है, ठीक है, जिसका जियो का मीन्स होता है जियो प्लस मेट्रोन। जियो का अर्थ होता है अर्थ और मेट्रोन का मतलब होता है मेजरमेंट, यानी मेजरमेंट ऑफ अर्थ अगर बात करते हैं तो ज्योमेट्री को क्या बोलते हैं कि ज्योमेट्री में हम लोग क्या करते हैं, सिंपल ये आप जानिए कि geometry is the branch of mathematics है that deals with shapes, angle, dimension and size of variety of things we see in every day life. यानी हम लोग अपने दैनिक जीवन में जो कई प्रकार के डायमेंशन हो गए यहाँ पे, जैसे लेंथ है, ब्रेथ है, हाइट है, ये सभी सारा चीज़ के बारे में जानते हैं यहाँ पे। चाहे वॉल्यूम किसी का अगर निकाल रहे हैं तो वहाँ पे हम लोग ये करते हैं। तो ये अलग अलग जो शेप्स हमारा बनता है जा करके, जैसे सपोज कर लिए कि आपका रेक्टेंगल बना हुआ, स्क्वायर बना हुआ है, तो ये इसके बारे में जो डील्स करते हैं, एंगल्स के बारे में जो डील्स करते हैं, ये तमाम चीज़ों के जो बारे में पढ़ते हैं, ये ज्योमेट्री का ही ये हिस्सा है, ठीक है। इसी ज्योमेट्री का कंसेप्ट को और आगे डेवलप करते हुए अभी जो हम लोग यहाँ पे पढ़ रहे हैं ये हमारा Co-ordinate Geometry हो गया, ठीक है। तो Co-ordinate Geometry आने की ये टू डायमेंशन हो गया। टू डायमेंशन करने मतलब क्या हो गया कि अभी जो हम लोग फिगर पढ़ेंगे यहाँ पे, अभी ऑन the क्या पढ़ेंगे हम लोग, एक प्लेन की बात करेंगे, ठीक है। जब भी प्लेन की बात करेंगे और प्लेन में क्या होगा, ये टू डायमेंशन होगा। टू डायमेंशन का मतलब जिसका एक लेंथ होगा एक ब्रेथ होगा यहाँ पे। तो टू डायमेंशन की अगर बात करेंगे तो सबसे पहले ये ध्यान रखिए कि जो भी फिगर हम लोग पढ़ेंगे ये प्लेन पर पढ़ेंगे। प्लेन क्या होता है तो plane is a flat surface which has no boundary और थिकनेस। तो ये आपका यहाँ पे क्या है कि ये प्लेन का डेफिनेशन है। तो आप प्लेन में देख रहे हैं किसी भी पॉइंट को अगर रिप्रेजेंट करते हैं, छोटे क्लास में ऑलरेडी आप लोग पॉइंट के बारे में देखे, फिर लाइन के बारे में देखे आप लोग, फिर यहाँ पे एंगल कैसे बनता है जा करके, ये अलग अलग उसके बाद आप लोग देखे होंगे ट्रायंगल के बारे में पढ़े होंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे अभी हम लोग क्या है कि Co-ordinate Geometry में सबसे पहले ये देखते हैं कि इसका डेफिनेशन हम लोग देखेंगे, इसका बेसिक कंसेप्ट देखते हैं कि ये कोऑर्डिनेट सिस्टम में यहाँ पे तो डेफिनेशन क्या होगा कि Co-ordinate Geometry, इसको एनालिटिक ज्योमेट्री भी बोलते हैं, is a branch of geometry that study geometrical figures by plotting them on the coordinate axes. क्या करते हैं यहाँ पे कि ये जो ब्रांच है ज्योमेट्री का, जिसमें हम लोग क्या करते हैं कि ज्योमेट्रिक फिगर जो हम लोग यहाँ पे कोऑर्डिनेट एक्सिसेस अभी फिगर बना के आपको दिखा देंगे यहाँ पे कि कोऑर्डिनेट एक्सिसेस करने का मतलब क्या है कि सपोज कर लिए कि अभी यहाँ पे मान लेते हैं कि दो लाइन है, ठीक है। तो ये जो हमारा हॉरिजेंटल लाइन है, इस हॉरिजेंटल लाइन को इसको बोलते हैं हम लोग एक्स एक्सिस, जबकि ये वर्टिकल एक्स यहाँ पे जो लाइन है इसको बोलते हैं क्या, ये कहलाएगा आपका यहाँ पे ये वाई एक्सिस कहलाएगा। जब ये दो लाइन एक दूसरे पर इंटरसेक्ट करता है 90 डिग्री पर, तो ये जहाँ पे इंटरसेक्शन पॉइंट होता है उसको ओरिजिन बोलते हैं। यहाँ पे ये एक्स एक्सिस हो गया, यहाँ पे या तो एक्स कोऑर्डिनेट बोलेंगे, ये इसका वाई कोऑर्डिनेट हो गया। अब सपोज कर लिए कि किसी भी पॉइंट को अगर हमको लोकेट करना है, यहाँ पे पॉइंट को लोकेट करना है, तो क्या करेंगे हम लोग कि इस पी सबसे पहले जिस पॉइंट पर लोकेशन का, लोकेशन का मतलब क्या होता है, इसका स्थान को हम लोग ढूंढेंगे। तो अगर हम लोग किसी भी प्लेन पर किसी का पॉइंट अगर दिखाना है अगर हमको, तो क्या करता है उस पॉइंट से उस एक्सिस पर आने, सबसे पहले वाई एक्सिस पर करते हैं, तो distance from the Y axis, Y axis से जो डिस्टेंस होगा यहाँ, यहाँ पे, तो सबसे पहले इस पर परपेंडिकुलर डालेंगे, तो पर इस पर परपेंडिकुलर डालेंगे, यहाँ पे पी सपोज करते हैं पी पॉइंट है, तो यहाँ से हम लोग क्या करेंगे इस वाई एक्सिस पर यहाँ पे परपेंडिकुलर डालेंगे और फिर पी से फिर एक्स एक्सिस पर यहाँ पे परपेंडिकुलर, डिस्टेंस फ्रॉम एक्स एक्सिस ये कहलाएगा वाई कोऑर्डिनेट कहलाएगा, और यहाँ पे distance of Y axis, the distance from the Y axis ये कहलाएगा आपका एक्स एक्सिस, यानी ये डिस्टेंस आपका एक्स हो गया, यानी सब यार ये हो गया आपका वाई हो गया। तो ये जो पॉइंट होगा यहाँ पे इसको बोलेंगे हम लोग एक्स वाई बोलेंगे, ठीक है। एक्स यहाँ पे क्या होगा, इसको एक्स को हम लोग यहाँ पे बोलते हैं, ये एक्स कोऑर्डिनेट बोलते हैं, एक्स कोऑर्डिनेट को या एक्स कोऑर्डिनेट या तो फिर अब्सिसा बोला जाता है, ठीक है। जबकि वाई एक्सिस को यहाँ पे वाई कोऑर्डिनेट या तो फिर यहाँ पे क्या बोलेंगे हम लोग, वाई को यहाँ पे ऑर्डिनेट यहाँ पे बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ से क्या करते हैं, किसी भी पॉइंट को लोकेट करते हैं, जैसे किसी भी स्थान को लोकेट करना है अगर है, सपोज कर लिए कि कोई स्थान यहाँ पे दिया हुआ है तो उसको हमको लोकेट करना है, तो लोकेट करने के लिए आपको एक डायरेक्शन सपोज कर लिए आप जहाँ पे हैं जा करके वहाँ से किसी को अगर कोई आपसे पूछ रहा है कि कहीं दूरी पूछ रहा है, तो ये जो आपको डायरेक्शन दिखाते हैं, जो हाथ से जो इशारा करते हैं, तो ये आपका क्या हो गया, ये डायरेक्शन हो गया, यहाँ पर यहाँ दिशा बता रहे हैं। साथ में ये भी बताते हैं कि वन किलोमीटर जाना या टू किलोमीटर में यहाँ पे आपका डेस्टिनेशन है। तो ये जो दूरी हम लोग बताते हैं, इसी दूरी को हम लोग क्या, यही जो हमारा पॉइंट यहाँ दिखा रहे हैं और साथ में जो हमारा मैग्नीट्यूड बता रहे हैं, तो इससे क्या होता है कि उस जगह को ढूंढने में आसानी हो जाता है। तो सेम उसी तरह से प्लेन में भी हम लोग क्या करेंगे हम लोग विदाउट मेजरमेंट किए हुए कई ऐसे फार्मूले यूज करके यहाँ पे, जैसे डिस्टेंस दो पॉइंट के बीच में अगर सपोज कर लिए कि ये प्लेन है, इस प्लेन में दो पॉइंट को अब, अब आपको ये नहीं करना है कि तुरंत मीटर निकाले और यहाँ नाप दीजिएगा। आपको क्या करना है यहाँ पे कि दो पॉइंट का अगर आपको यहाँ पे लोकेशन पता है अगर आपको, तो आप मैथमेटिकल फार्मूला यूज करके यहाँ पे इसके बीच की दूरी को यहाँ पे निकाल सकते हैं। सेक्शन फार्मूला के हेल्प से बता सकते हैं। अगर इस लाइन को अगर इंटरनली डिवाइड कर रहा है तो कि इसका बीच वाला जो पॉइंट होगा यहाँ पे तो वो क्या होगा यहाँ पे, या सपोज कर लेते हैं कि इसके बीच का मिड पॉइंट है तो ये भी निकाल सकते हैं यहाँ पे। एरिया ऑफ हम लोग क्या कर सकते हैं कि ट्रायंगल निकाल सकते हैं। तो ये तमाम चीज़ें हम लोग Co-ordinate Geometry में यहाँ पे पढ़ते हैं, ठीक है। देखिए it also involves the study of algebraic equation on the graph. इस ग्राफ में आप जानते हैं कि हम इस अल्जेब्रिक जो इक्वेशन हमारा है, अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन को जब इक्वल टू जीरो कर दें तो अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन कहलाता है यहाँ पे। और अल्जेब्रिक किसको बोलेंगे यहाँ पे, अल्जेब्रिक हम लोग एक कॉम्बिनेशन ऑफ वेरिएबल और constant with four fundamental mathematical operation, ये कहलाता है आपका क्या, अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन कहलाता है। जब अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन को अगर हम जीरो के इक्वल में कर देते हैं तो वही एक्सप्रेशन हमारा क्या बन जाता है, इक्वेशन बन जाता है। तो इस ग्राफ के द्वारा में भी हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। In coordinate geometry a pair of numbers called coordinates are used to determine the position of a point और shape in a two dimension plane. आप Co-ordinate Geometry में देखते हैं जो पेयर में हम लिख रहे हैं, पेयर में क्या लिख रहे हैं, अभी एक्स और वाई लिखे पहले, पहले एब्सिसा लिखे फिर ऑर्डिनेट लिखे यहाँ पे, यानी पहले एक्स एक्सिस लिख रहे हैं फिर वाई एक्सिस लिख रहे हैं यहाँ पे, यानी एक्स कोऑर्डिनेट फिर वाई कोऑर्डिनेट लिख रहे हैं। तो ये जो पेयर है नंबर्स का, इसको बोलते हैं कोऑर्डिनेट्स, जो हम लोग को यहाँ पे कहलाता है क्या है, इसको, इसको कोऑर्डिनेट्स बोलते हैं। ये इसका क्या यूज किया जाता है, इसका डिटरमाइन किया जाता है इसका किसी भी रेफरेंस, सपोज कर लीजिए रेफरेंस यहाँ कहाँ से ले रहे हैं, इसका रेफरेंस हम लोग ओरिजिन ले रहे हैं जहाँ पे इंटरसेक्शन पॉइंट है, ठीक है। तो ये जो रेफरेंस यहाँ पे होगा ये, ये हमारा क्या बताएगा, इस पॉइंट शेप्स का ये लोकेशन को बताता है यहाँ पे, ठीक है। यानी कि the position of a point और shape in two dimension plane, इस दो टू डायमेंशन प्लेस में आपका टू डी में इस पॉइंट का लोकेशन बताने के लिए ये हम लोग पेयर ऑफ नंबर्स यूज करते हैं, ठीक है। थर्ड यहाँ पे क्या है कि the x axis is the horizontal axis, ये जो आपका पड़ी लाइन है, ठीक है, तो ये जो पड़ी लाइन यहाँ पे यानी ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन है ये इसका एक्स एक्सिस कहलाएगा यहाँ पे, जबकि यहाँ पे क्या कहलाएगा the point, जबकि यहाँ पे क्या है कि Y axis is the vertical axis, और ये जो एक्सिस आपका यहाँ पे दिया हुआ है, ये जो वर्टिकल लाइन है, ये लाइन को हम लोग वाई एक्सिस बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे क्या है कि the point where the two axes intersect is called the origin, origin, origin इसको बोलते हैं, और साथ में the coordinates of the origin are zero zero. आप ये जानते हैं कि जहाँ पे दो लाइन इंटरसेक्ट कर रहे हैं, जहाँ पे एक देखिए हॉरिजॉन्टल लाइन जिसको एक्स एक्सिस बोल रहे हैं, वर्टिकल लाइन जो कि वाई एक्सिस है, जहाँ पे दोनों का इंटरसेक्शन पॉइंट है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ओरिजिन बोलते हैं, और इसका जो कोऑर्डिनेट होगा वो जीरो जीरो होगा। जीरो जीरो क्यों होगा कि ये सबसे पहले क्या होता है कि हम लोग रियल लाइन रियल नंबर में पढ़ रहे हैं, ये number which represent on the लाइन, अगर एक लाइन में क्या कर सकते हैं हम लोग नंबर को रिप्रेजेंट कर सकते हैं तो ये कहलाता है आपको रियल लाइन। तो यानी रियल नंबर भी बोलते हैं इसको या रियल लाइन भी बोलते हैं, यानी कि जो नंबर के रियल नंबर को रिप्रेजेंट कर सकते हैं यहाँ पे तो रियल लाइन को कहलाता है। यानी कि यहाँ पे क्या होगा, इस एक्सिस पर इसका एक्स को यहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं तो एक्स कोऑर्डिनेट भी यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे जीरो और वाई कोऑर्डिनेट भी जीरो, तो इसलिए यहाँ पे जो ओरिजिन होगा इसका कोऑर्डिनेट क्या होगा, तो ये जीरो जीरो होगा, ठीक है। देखिए कोऑर्डिनेट्स, अब यहाँ पे क्या है कि coordinates geometry, coordinate geometry can be use to, coordinate geometry का हम लोग यूज किसमें करते हैं, तो ये कई में यूज किया जाता है, मैथ्स से लगभग पार्ट में आपको मिलेगा जा करके यहाँ पे। लेकिन फाइंड, देखिए find the distance between the two point, दो पॉइंट के बीच का डिस्टेंस अगर निकालना है तो इसमें यूज करेंगे। Divide lines M is to N ratio, किसी अगर सपोज देखिए यहाँ पे क्या है कि हम लोग क्या करें, डिवाइड जो करेंगे ये कोई स्केल वगैरह यूज के नहीं करेंगे, हम लोग डायरेक्ट क्या करें मैथमेटिकल कंसेप्ट यूज करके, मैथमेटिकल फार्मूला को यूज करके हम लोग क्या करेंगे दो लाइन का इंटरसेक्शन करेंगे, ठीक है। Find the mid point of the line, किसी भी लाइन का अगर कोई लाइन हमारा दो पॉइंट दिया हुआ है उस दो पॉइंट के बीच में सपोज कर लिए पॉइंट ए का कोऑर्डिनेट पता है, बी का पता है आपको, तो आपको मापना नहीं है जाकर, ठीक है, मापेंगे नहीं, विदाउट हम लोग क्या करें इसका लोकेशन किसी भी रेफरेंस लेना पड़ेगा, ठीक है, किसी भी पॉइंट ऑफ रेफरेंस, यानी यहाँ पे ओरिजिन हम लोग ले रहे हैं टू डी में, तो इसके यहाँ पे इसका लोकेशन देखें, ए का लोकेशन बी का लोकेशन देखेंगे और डायरेक्ट सटा हम लोग क्या करेंगे यहाँ फॉर्मूला यूज कर देंगे डिस्टेंस फॉर्मूला का। तो हम लोग क्या किए कि विदाउट मेजर किए, अगर हम लोग इसको मेजर भी करके देखेंगे तो भी हमारा जो फॉर्मूला आया हुआ है वैल्यू सेम वैल्यू वही होगा यहाँ पे, ठीक है। थर्ड में यहाँ पे कि calculate the area of triangle in the Cartesian plane. देखो इस प्लेन को हम लोग कार्टेशियन प्लेन बोलते हैं, और यहाँ जो प्लेन होगा ये जो रेक्टेंगुलर प्लेन हमारा है इसको रेक्टेंगुलर प्लेन बोलते हैं, और एक होता है ऑब्लिक प्लेन। रेक्टेंगुलर प्लेन कब बोलेंगे, जब दो एक्सिस जो है एक दूसरे पर 90 डिग्री का एंगल बनाता है, इंटरसेक्शन अगर 90 डिग्री का है तो ये कहलाएगा आपका क्या, इसको बोलते हैं रेक्टेंगुलर एक्सिस। जो मैक्सिमम क्लासेस में जितना भी पढ़ता है, चाहे एट हो नाइन हो टेन हो, ये सब में हम लोग यहाँ पे पढ़ते हैं रेक्टेंगुलर एक्सिस के बारे में यहाँ पे पढ़ते हैं। जबकि ऑब्लिक एक्सिस में आपको पता है ऑब्लिक एक्सिस क्या होता है कि जब दो लाइन का इंटरसेक्शन हो और इंटरसेक्शन लेस देन 90 डिग्री हो, 90 डिग्री जब ये दोनों का इंटरसेक्शन नहीं होगा, इस एक्सिस को हम लोग बोलते हैं, ये जो हमारा यहाँ पे एक्सिस बनेगा इसको बोलते हैं ऑब्लिक एक्सिस बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ जो भी पढ़ेंगे हम लोग, ये बात करेंगे हम लोग इसमें, ये पढ़ेंगे हम लोग यहाँ पे अभी रेक्टेंगुलर एक्सिस के बारे में यहाँ पे पढ़ेंगे, यानी दो लाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेगा और यहाँ पे 90 डिग्री पर एंगल बनेगा। और यहाँ पे एरिया ऑफ ट्रायंगल बनाते हैं, निकाल सकते हैं। साथ में अगर एरिया हम लोग निकालना है किसी भी क्वाड्रिलेटरल का या मेनी मोर, इससे हम लोग एरिया वगैरह यहाँ पे फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हम लोग पढ़े यहाँ पे क्या क्या, अभी सबसे पहले हम लोग ये देखें कि अगर यहाँ पे जो टू डायमेंशन यहाँ पे है, देखिए ये पूरे जो कंसेप्ट अभी हम लोग पढ़े यहाँ पे, इसमें बेसिक हम लोग क्या पढ़े, देखिए सबसे पहले क्या है कि एक लाइन हम लोग इस तरह खींचे, हॉरिजॉन्टल लाइन खींचे, और एक हमारा यहाँ पे वर्टिकल लाइन खींचे। यहाँ पे ये वर्टिकल लाइन को हम लोग वाई एक्सिस बोल रहे हैं यहाँ पे, जबकि ये हमारा क्या हो जाएगा, ये एक्स एक्सिस हो जाएगा। अब यहाँ पे क्या करेंगे, जहाँ पे दोनों इंटरसेक्ट करता है, ये इंटरसेक्शन पॉइंट को क्या बोल रहे हैं हम लोग, ओरिजिन बोल रहे हैं। ओरिजिन ये क्या कहलाता है, ओरिजिन कहलाता है। इसका कोऑर्डिनेट की बात करें तो ये जीरो जीरो होता है, ठीक है। और यहाँ पे क्या होगा, इस नंबर देखिए एक लाइन यहाँ पे क्या है, एक लाइन हमारा बता रहा है रियल एक्सिस यहाँ पे है, क्योंकि यहाँ पे जो, जो हम लोग खींच रहे हैं एक लाइन में, इस लाइन में क्या कर रहे हैं कि यहाँ पे इंटीजर सबसे पहले क्या, आप लोग पता वन टू थ्री इस प्रकार से कई इंटीजर यहाँ पे होगा, इधर में नेगेटिव होगा लेफ्ट साइड में ओरिजिन का माइनस टू माइनस थ्री, यहाँ भी ऊपर में प्लस में हो जाएगा, यहाँ पे यहाँ नेगेटिव में हो जाएगा यहाँ पे। तो ये आपका यहाँ सबसे पहले क्या हो गया कि अभी हम लोग सबसे पहले एक एक्स एक्सिस खींचे हॉरिजॉन्टल लाइन, एक वर्टिकल लाइन खींचे, यहाँ पे वाई एक्सिस का लाया, जहाँ पे इंटरसेक्शन किया दूसरे पर 90 डिग्री के एंगल पर इंटरसेक्शन, क्योंकि रेक्टेंगुलर एक्सिस हम लोग यहाँ पढ़ रहे हैं, तो इसका कोऑर्डिनेट इसको बोलते हैं ओरिजिन बोलेंगे। इस ओरिजिन का जो यहाँ पे जो ओरिजिन का कोऑर्डिनेट होगा यहाँ पे, तो कोऑर्डिनेट का क्या होगा, तो ये जीरो जीरो हो जाएगा, ठीक है। सपोज कर लेते हैं यहाँ पे कि एक मान लेते हैं कि हमारा दूरी सपोज कर लेते हैं इस पॉइंट पे, ठीक है, यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या है कि अगर ये सब यहाँ मान लेते हैं, सपोज कर लेते हैं कि ये हमारा डिस्टेंस दूरी एक पॉइंट ले लिए इस प्लेन में कि पी पॉइंट ले लिए, तो पी पॉइंट में सबसे पहले क्या करेंगे कि पी से इस लाइन, इस सबसे पहले पी से इस पर परपेंडिकुलर डालेंगे वाई एक्सिस पर, तो और साथ में क्या करेंगे कि पी से फिर डालेंगे ये हमारा किस पर, ये एक्स एक्सिस पर परपेंडिकुलर डालेंगे। तो यहाँ पे हम लोग बोल सकते हैं the distance of a point from Y axis is the x coordinate और अब्सिसा। द डिस्टेंस, देखिए यहाँ पे डिस्टेंस यहाँ पे डिस्टेंस ऑफ यहाँ पे क्या है, of a point from Y axis, Y axis से जो यहाँ पे डिस्टेंस हो गया, इसी डिस्टेंस को हम लोग एक्स एक्सिस बोलते हैं यहाँ पे, यानी एक्स कोऑर्डिनेट बोलेंगे यहाँ पे, ये कहलाएगा आपका एक्स कहलाएगा यहाँ पे। सपोज करते हैं एक्स हमारा कितना है, तो ये दूरी आपका कितना थ्री है। देखिए ये अगर ये हमारा क्या है नेगेटिव, ये भले ही न, न, दिख रहा है आपको ये नेगेटिव में, लेकिन लेंथ इज ऑलवेज पॉजिटिव होता है, एरिया भी पॉजिटिव होता है, वॉल्यूम भी पॉजिटिव। तो इधर की ओर जा रहे हैं one one two one three, यानी यहाँ तक दूरी कितना हो गया तो थ्री, तो ये थ्री यूनिट्स हो गया आपका यहाँ पे। साथ में ये कितना है कि अब यहाँ पे क्या है कि जो एक्स एक्सिस से जो दूरी होगा, the distance of a point from X axis is called कहलाएगा वाई कोऑर्डिनेट बोलते हैं, यानी कि एक्स एक्सिस से जो दूरी होगा उस पॉइंट की, तो वो कहलाता है हमारा वाई कोऑर्डिनेट्स कहलाता है। ये कितना है हमारा, ये फोर यूनिट्स है यहाँ पे। इसलिए यहाँ का जो पी का जो कोऑर्डिनेट्स हो जाएगा, ये सबसे पहले हम लोग यहाँ अब्सिसा को लिखेंगे यानी थ्री लिखेंगे, फिर हम लोग क्या लिखेंगे कि यहाँ पे ऑर्डिनेट लिखेंगे, ये फोर हो जाएगा। यानी ये जो पॉइंट्स का लगा यहाँ पे, ये पॉइंट पी का जो है इसको ऑर्डर्ड पेयर के रूप में लिखते हैं। सबसे पहले ये एक्स एक्सिस वाला का रहेगा पहले, फिर ये फोर जो हमारा वाई एक्सिस वाले को रखेंगे, पहले हॉरिजेंटल लाइन वाला को फिर वर्टिकल लाइन वाला। तो इस पी पॉइंट का लोकेशन पता चला, चल गया यहाँ पे इस प्लेन पर। तो इस प्लेन में क्या क्या देखें, ये प्लेन जो है सबसे पहले ये जो लाइन जो है एक वर्टिकल लाइन एक हॉरिजेंटल जो लाइन है, एक प्लेन को चार इक्वल भाग में डिवाइड करता है। प्रत्येक पार्ट जो each part is called quadrant कहलाता है। ये कहलाएगा फर्स्ट क्वाड्रेंट, ये सेकेंड क्वाड्रेंट, थर्ड क्वाड्रेंट, ये फोर्थ क्वाड्रेंट। जो फर्स्ट क्वाड्रेंट होगा इसमें देख रहे हैं कि एक्स का जो वैल्यू है ये पॉजिटिव है, ऊपर वाला भी पॉजिटिव है, इसका दोनों वैल्यू पॉजिटिव हो जाएगा, यहाँ पे प्लस प्लस होगा, ये माइनस प्लस होगा, क्योंकि ये देख रहे हैं ओरिजिन से अगर हम लोग लेफ्ट की ओर बढ़ेंगे तो ये एक्स एक्सिस माइनस में होगा यहाँ पे, तो ये माइनस प्लस क्योंकि जब भी होगा तो पेयर में होगा। थर्ड में देखिए सबसे पहले ये माइनस और माइनस होगा, क्यों? क्योंकि ये एक्स भी नेगेटिव होगा और ये वाई भी नेगेटिव होगा थर्ड क्वाड्रेंट में। फोर्थ क्वाड्रेंट में आपका क्या होगा कि देखिए एक्स प्लस में है और वाई हमारा क्या है कि माइनस में है, तो ये आपका क्या होगा प्लस माइनस हो जाएगा यहाँ पे, तो ये आपका हो जाएगा पहला ये फर्स्ट क्वाड्रेंट। क्वाड्रेंट मीन्स होता है चतुर्थ अंश, चौथा अंश होता है, ठीक है। ये कहलाएगा आपका सेकेंड क्वाड्रेंट यहाँ पे, ये कहलाएगा आपका थर्ड क्वाड्रेंट यहाँ पे, ये कहलाएगा आपका फोर्थ क्वाड्रेंट कहलाएगा, ठीक है। तो ये यहाँ पे सबसे पहले क्या होगा कि कोऑर्डिनेट एक हम लोग ज्योमेट्री जो पढ़ रहे हैं तो इसमें जो इसमें सिस्टम हम लोग पढ़ेंगे, इसी सिस्टम में हम लोग कोऑर्डिनेट सिस्टम पढ़ रहे हैं और ये Co-ordinate Geometry में हम लोग रेक्टेंगुलर एक्सिस पढ़ रहे हैं। सबसे पहले इसकी नॉलेज यहाँ पे होना चाहिए, यानी कि पूरे प्लेन को चार इक्वल भाग में बांटा, जो पॉइंट पी से जो हमारा वाई एक्सिस से डिस्टेंस कहलाता है, ये इसका कहलाता है क्या, एक्स कोऑर्डिनेट कहलाएगा यहाँ पे। जबकि हमारा पॉइंट पी में अगर कोई पॉइंट को हम लोग दिखाना था, distance of the distance from the Y axis is called कहलाएगा आपका वाई कोऑर्डिनेट कहलाएगा। तो जो ये दोनों मिला करके जो लिखेंगे यहाँ पे कोऑर्डिनेशन जो बनाएंगे यहाँ पे एक्स और वाई का कोऑर्डिनेशन, कोऑर्डिनेट मीन्स होता है कि जो हम लोग तालमेल बना रहे हैं यानी दोनों एक्सिस के बीच में, ये कहलाता है यहाँ पे इसका कोऑर्डिनेट बोलेंगे, यानी कि यहाँ पे इसको हम लोग रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग इसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे, हालांकि देखिए ये झारखंड सहायक आचार्य भर्ती परीक्षा में ये सब चीज़ आपको पढ़ना, लेकिन इसके बेसिक कंसेप्ट आपको पता होनी चाहिए तभी आपको, क्योंकि जब इसका यूज होगा तब वहाँ पे आप यूज, हालांकि हो सकता है सबके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन कुछ स्टूडेंट जिनको, जिनका कुछ दिन से मैथमेटिक्स छूट गया होगा उनके लिए इंपॉर्टेंट होगा यहाँ पे, और जल्दी से जल्दी हम लोग कवर कर लेंगे ताकि आपको जहाँ से पढ़ना है जाकर पैराबोला से, फिर पैराबोला में आपको ये हेल्पफुल होगा। तो I hope ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर दोस्तों को इसकी आवश्यकता है, अगर वो ये भी सहायक आचार्य Math and Science के लिए टीचर बनना चाहते हैं तो मैं इस चैनल के माध्यम से जुड़ सकते हैं और अपने क्लास को कंटिन्यू कर सकते हैं। I hope ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो। साथ में अगर चैनल में पहली बार हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद।